Good morning class class twelve chapter number four साख पत्र चेक विनय विपत्र प्रतिज्ञा पत्र व हुंडी। आज की क्लास में हम इन टॉपिकों पर डिस्कस करेंगे। हम देखते हैं चेक क्या होता है। चेक एक विनय विपत्र है जो किसी विशिष्ट बैंक पर लिखा जाता है। विशिष्ट मतलब विशेष बैंकों पर लिखा जाता है तथा मांग पर भुगतान योग्य होता है। साख पत्र से आशय। साख पत्र से आशय उन समस्त प्रकार के नोटों, पत्रों तथा प्रलेखन से होता है जिसका साख मुद्रा के रूप में प्रयोग किया जाता है। ये लेन देन में विनिमय के रूप में सहायक होते हैं। इनके आधार पर ऋणों का आदान प्रदान होता है, मतलब अदला बदली होती है तथा इनके मध्य से वस्तु तथा सेवाओं का जो क्रय विक्रय है वो आसानी से किया जाता है। ये हमारे साख पत्र के प्रकार हो गए। ये दस प्रकार के होते हैं। चेक है, विनय विपत्र है, प्रतिज्ञा पत्र, हुंडी, बैंक ड्राफ्ट, यात्री चेक, साख प्रमाण पत्र, ऋण स्वीकृति, कोषागार विपत्र और बैंक चार्ज। पहला जो टॉपिक है वो हमारा चेक है। तो चेक क्या होता है? चेक एक शर्त रहित लिखित आज्ञा पत्र होता है जिसमें लिखने वाले के साइन होते हैं। चेक किसी व्यक्ति को या किसी उसके आदेश अनुसार किसी अन्य व्यक्ति को मांगने पर इसमें लिखित एक निश्चित रकम का भुगतान करने की आज्ञा किसी विशेष बैंक को देते हैं। या फिर हम ये भी कह सकते हैं चेक एक ऐसा विनय पत्र है जो किसी व्यक्ति विशेष बैंक पर लिखता है। ये हमारा चेक का नमूना है। अब पढ़ेंगे हम चेक की विशेषताएं। तो चेक की निम्न विशेषताएं। सबसे पहले हमारा आदेश पत्र। चेक एक प्रकार का आदेश पत्र होता है। यह आज्ञा उसी बैंक को दी जाती है जिसमें ग्राहक का खाता होता है तथा उसमें रुपए जमा होते हैं। लिखित चेक क्या होता है? लिखित होते हैं। धनराशि की मात्रा के भुगतान का लिखित होना आवश्यक होता है। यदि यह आज्ञा मौखिक होती है तो उसे चेक नहीं कहा जाता है। यदि चेक टाइप किया गया हो या पेंसिल से लिखा गया हो तो यह भी अमान्य होता है, मतलब उसकी जो कोई भी मान्यता नहीं होती है, उसको रद्द कर दिया जाता है। शर्त रहित चेक में किसी प्रकार की शर्त नहीं होनी चाहिए। बैंक विशेष को आदत। चेक चेक में किसी बैंक विशेष को एक ही निश्चित धनराशि अदा करने की आज्ञा होती है। यदि यह आज्ञा किसी व्यक्ति या संस्था की होती है तो उसे चेक नहीं कहा जा सकता है। निश्चित धनराशि चेक द्वारा उसमें निश्चित धनराशि के भुगतान करने का आदेश होता है। चेक में धनराशि शब्दों व अंकों दोनों में होती है, जो कि दोनों रूप में समान होनी चाहिए। भुगतान मांग पर देय होना, चेक का भुगतान मांग पर तुरंत देय होता है। यदि इसमें किसी निश्चित समय के बाद भुगतान करने का आदेश होता है तो उसे चेक नहीं कहा जाता, बल्कि वह बिल हो जाता है। तिथि, चेक पर तिथि आवश्यक लिखी होनी चाहिए। यदि यह तिथि तीन माह से अधिक पुरानी नहीं होनी चाहिए। भुगतान पाने वाले का स्पष्ट लिखा, चेक में उस व्यक्ति के नाम का स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए जिसका भुगतान प्राप्त करना होता है। यदि चेक का भुगतान स्वयं पाने वाला होता है तो चेक पर स्वयं शब्द लिखा जाता है। लेखक के साइन, चेक पर लेखक के साइन होने चाहिए। ये साइन उसी प्रकार के होने चाहिए जैसे कि खाते खोलते समय नमूने के रूप में बैंकों में जमा किए जाते हैं। यदि ये साइन हमारे बैंकों से मिल जाते हैं तो बैंक हमें पैसा देता है, अन्यथा मना कर देता है। तो ये तो हमारी होगी चेक की विशेषताएँ। अब हम पढ़ेंगे चेक के पक्ष। चेक के हमारे तीन पक्ष होते हैं। सबसे पहले लेखक, यह वह व्यक्ति होता है जिसका बैंक में खाता होता है। यह बैंकों को भुगतान करने की आज्ञा देता है। देनदार, यह वह व्यक्ति होते हैं जिस पर चेक लिखे जाते हैं। लेनदार, यह वह व्यक्ति होते हैं जिस पर धनराशि का भुगतान प्राप्त होता है। चेक लिखते समय ध्यान रखने वाली बातें, तो सबसे पहले तिथि, चेक पर तिथि लिखना आवश्यक होता है। जिस जिस दिन का चेक लिखा जाता है वही तिथि चेक पर होनी चाहिए। कभी-कभी आगे की तिथि भी चेक पर डाल दी जाती है। पाने वाले का नाम होता है, इसमें धनराशि होती है। चेक पर धनराशि शब्दों व अंकों दो में, दोनों में होती है। लेखक के हस्तांतरण, लेखक के साइन भी होते हैं चेक पर। आदेश अनुसार चेक पर, चेक आदेश अनुसार दिया जाता है कि किसको देना है, कौन देगा, इस तरीके की होते हैं। इसमें होती है शुद्धता, चेक पर कटा फिटा ना हो, गंदा ना हो, इस तरह की शुद्धता का भी ध्यान दिया जाता है। नमूने भी मिलाए जाते हैं, ब्लैंक चेक भी होते हैं। तो ये सारे हमारे चेक के बारे में विशेषताएँ हैं। अब पढ़ेंगे हम विनय विपत्र। तो विनय विपत्र क्या होता है? साधारण शब्दों में विनय विपत्र एक लिखित व शर्त रहित आज्ञा पत्र होता है जिस पर लेखक के साइन होते हैं तथा लेखक किसी व्यक्ति या संस्था को यह आज्ञा देता है कि वह एक निश्चित धनराशि का भुगतान उसके आदेश अनुसार किसी अन्य व्यक्ति को मांगने पर या निश्चित समय के बाद कर देगा। ये तो विनय विपत्र हो गया।
अब है हमारी विनय विपत्र की विशेषताएँ। लिखित, यह लिखित छपा हुआ या टाइप किए गए होते हैं। शर्त रहित, यह शर्त रहित होते हैं। आज्ञा पत्र, यह एक आज्ञा पत्र होते हैं। हस्तांतरण, इस पे साइन होते हैं। निश्चित धनराशि, इसमें एक निश्चित धनराशि के भुगतान की आज्ञा होती है। आदेश, भुगतान की यह आज्ञा बिल के लेखक द्वारा किसी अन्य व्यक्ति को दी जाती है। भुगतान, धनराशि का भुगतान निश्चित समय के बाद या मांगने पर देश की मुद्रा में व्यक्ति के विशेष को की जाती है। इस पर टिकट भी होते हैं। स्वीकृति होना जरूरी होता है देनदारों के अनुसार। प्रतिफल का होना। विनय विपत्र के भी तीन पक्ष होते हैं। सबसे पहले लेखक। विनय विपत्र का लेखक वह होते हैं यह जो उधार माल पर बिक्री करते हैं। देनदार, यह वह व्यक्ति होते हैं जिन पर विपत्र लिखे जाते हैं। भुगतान, यह वह व्यक्ति होते हैं जिन पर भुगतान प्राप्त होता है। विनय विपत्र को लिखते समय भी निम्न बातों का ध्यान रखा जाता है। सबसे पहले स्थान, विनय विपत्र के दाएँ ओर सबसे पहले स्थान व नाम का पत, नाम व पता होता है। तिथि, विनय विपत्र पर तिथि दाएँ ओर सबसे ऊपर तथा स्थान के नाम के नीचे होती है। धनराशि, विनय विपत्र में धनराशि दो स्थानों पर लिखी जाती है, एक बार अंकों में और दूसरी शब्दों में। शब्दों में धनराशि विपत्र के मुख्य भाग में लिखी जाती है। टिकट, विनय विपत्र के बाएं ओर अंकों में लिखित धनराशि के नीचे आवश्यक टिकट या स्टैंप लगाया जाता है। बिल की अवधि, विनय विपत्र में वह अवधि अनिवार्य रूप से लिखी जाती है। पक्षों के नाम, विनय विपत्र के तीन पक्ष होते हैं, लेखक है, देनदार है और प्राप्तकर्ता है। अब हमारा प्राप्त मूल्य के बदले या प्रतिफल, विनय विपत्र में के मुख्य भाग में सबसे अंत में मूल्य पत्र या प्रतिफल होना, शब्द होना अनिवार्य होता है। तो इस तरीके से हमारे विनय विपत्र की सावधानियाँ हो जाएंगी। जब हम विनय विपत्र लिखते हैं तो हमें इन बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है। Thank you.